सब्सक्राइब कीजिए DK smart biology classes channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट एजुकेशन वीडियो देखने के लिए।
Hello everyone, welcome to my channel DK smart biology class. तो चलिए, आज बहुत खुशी की बात है कि पुनः हम आपके लिए महत्वपूर्ण वीडियो लेकर के आ चुके हैं और हमें उम्मीद है कि आप भी बहुत खुश और संतुष्ट होंगे, क्योंकि आपको भी इस चैनल पर अच्छे अच्छे कंटेंट वाले वीडियो देखने को मिल रहा होगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हम आपको बताना चाहेंगे, पिछले दिन जो है ना बायोलॉजी इंटरमीडिएट जो है ट्वेल्थ क्लास का एग्जाम हुआ है। जैसे कि आप यहाँ पर लिखा हुआ देखेंगे, इंटरमीडिएट जो है एग्जामिनेशन 2021 एनुअल बायोलॉजी, ठीक है, यहाँ पर देखेंगे लिखा हुआ आई से नज़र आ जाएगा। हाँ, तो ध्यान रहे, जैसे कि हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, तो जो एग्ज़ाम हुआ है उसमें जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उस क्वेश्चन का हम सॉल्यूशन यानी आंसर की आपको हम प्रदान करने वाले हैं। इसमें बिल्कुल परफेक्ट और क्लियर आंसर आपको दी जाएगी। ये आप समझिए हंड्रेड टेन परसेंट परफेक्ट और करेक्ट ही रहेगा, इसमें किसी प्रकार कोई त्रुटि आपको देखने को नहीं मिलेगी। चलिए, तो थोड़ा सा हम आपको बताना चाहेंगे कि वीडियो जो है शूट करने में काफ़ी वक्त लग गया, क्योंकि जो है ना कुछ टेक्निकल इशू आ रही थी। दूसरी बात की जो है ना लैपटॉप से काफ़ी लंबे समय से वीडियो नहीं बनाई जा रही थी, इसलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रही थी। तो चलिए हम उन सभी प्रॉब्लमों को दूर करते हुए आपके लिए महत्वपूर्ण वीडियो लेकर के आ चुके हैं और हमें उम्मीद है कि आप इसे देख करके और ये पता लगा पाएंगे कि आप जो एग्ज़ाम दे करके आए हैं उसमें कितने नंबर का जो है ना बना पाए हैं। तो चलिए हम आपको एक एक करके बताने वाले हैं और बेहतर चीज़ सिखाने वाले हैं। तो चलिए हम आपको बता रहे हैं और कुछ सिखा भी रहे हैं। तो चलिए देखिए, यहाँ पर सबसे पहले हम आपको ये बता दें कि हमारे पास जो क्या है उस क्वेश्चन का जो सेट है वो सेट नंबर जो है ना देखेंगे आप, सेट का जो कोड है, ठीक है ना, वो क्या है तो जे है। आपके पास ये सेट कोई भी और भी हो सकता है, अगर जे है तो अच्छी बात है और नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है और घबराने वाली बात नहीं है, क्योंकि जितने भी सेट होते हैं, ठीक है, उन सभी सेटों में क्वेश्चन सेम ही होते हैं, लेकिन उनका नंबर जो होता है केवल आगे पीछे होता है। तो उससे घबराने की बात नहीं, क्योंकि हम क्वेश्चन का आंसर भी ध्यान रखेंगे और क्वेश्चन भी पढ़ते हुए चलेंगे, तो उससे आपको पूरी तरह से आइडिया लग जाएगा, कोई भी सेट होगा कोई दिक्कत नहीं आएगी। और इसके अलावा हम यहाँ पर देखेंगे विषय कोड भी होती है, ऐसा बहुत सारी चीज़ें होती है जो नोट्स करना होता है, इसमें इंस्ट्रक्शन जो दी रहती है उसमें लिखा हुआ रहता है। और सबसे मुद्दे वाली बात आ जाती है कि आपको यहाँ पर टाइम भी दिए जाते हैं, इंस्ट्रक्शन को पढ़ने के लिए पंद्रह मिनट टाइम एक्स्ट्रा दिए जाते हैं, तो इससे भी आप पढ़ करके मैनेज कर सकते हैं। लेकिन मोटा मोटी हम कुछ जानकारी आपको दे देते हैं ताकि आपको थोड़ा सहूलियत हो। तो देखिए, थोड़ा सा हम आपको बताना चाहेंगे कि इसमें जो है थोड़ा जो इसमें जो है टोटल क्वेश्चन जो पूछे गए हैं वो छियानवे क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। और इसमें कुल जो पेज है वो लगभग कितने हैं, चौबीस है। और इन जो है ना चौबीस पेजों में जो छियानवे क्वेश्चन है उसमें से आपको बताना चाहेंगे सत्तर क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव, बीस क्वेश्चन जो है ना क्या है तो टू मार्क्स का सब्जेक्टिव है और छः क्वेश्चन फाइव मार्क्स का सब्जेक्टिव है। इसमें से आपको हम फिफ्टी परसेंट बनानी है, यानी सत्तर में पैंतीस आपको ऑब्जेक्टिव बनानी है, यानी सत्तर में से आपको पैंतीस ऑब्जेक्टिव बनानी है और बीच में से दस यहाँ पर टू मार्क्स वाला बनाना है और यहाँ पर जो है छः मार्क्स वाला जो है ना, दिख रहा है ना, यहाँ पर फाइव मार्क्स वाला जो है ना सिक्स में थर्ड बनाना है, थ्री बनाना है। तो चलिए अब यानी टोटल अगर देखा जाए तो पैंतीस इसमें से, दस इसमें से और तीन इसमें से, तो तेईस और जो है ना पैंतीस क्वेश्चन आपको इस प्रकार से सॉल्व करने हैं इसमें टोटल। चलिए तो ये जो है मार्क्स जो होगा पूरे सत्तर नंबर का होगा। तो चलिए हम हाँ इस थोड़ा सा इंस्ट्रक्शन के बारे में जानकारी देते हैं। ये जो इस, इसमें इंस्ट्रक्शन दी गई है इसमें बताया गया है कि जो आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा वो जो है ना टू सेक्शन में पूछा जाएगा, सेक्शन ए और सेक्शन बी। ध्यान रहे यहाँ पर जैसे देखेंगे सेक्शन ए में जो है आपको क्या किए गए हैं तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे गए गए हैं। देखिए सत्तर जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे गए हैं जिसमें कि आपको पैंतीस क्वेश्चन का आंसर आपको देनी है। किस पर, तो एम आर सीट पर यहाँ पर लिखा हुआ जो है आप देखेंगे। इसके अलावा जो सेक्शन बी है उसमें आपको बताया गया कि बीस जो है ना शॉर्ट क्वेश्चन है, ठीक है, जो टू मार्क्स का है, इसमें से आपको जो है ना दस क्वेश्चन को सॉल्व करनी है। उसी प्रकार से अगर हम आपको बताएं तो सिक्स जो क्वेश्चन है वो लॉन्ग क्वेश्चन है, इसमें से आपको जो है ना पूछा जाए, देखिए इसमें से आपको थर्ड जो है ना क्वेश्चन का आंसर देना है जो फाइव मार्क्स का होगा। और इसके अलावा जितने भी इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण होते हैं आपको उपयोग वहाँ पर एग्जाम में नहीं करनी है, नहीं तो आपको पूरी तरह से बाधित कर जाएगी एग्जाम को देने से। तो इसलिए इस बात को आप विशेष ख्याल रखें और मेरिट और अपने मेहनत के बदौलत आगे बढ़ने की लगातार प्रयास करें ताकि आप आने वाले समय में बेहतर कर सकें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम आपको अपने मुद्दे पर लेकर के चलते हैं, अपने टॉपिकों पर लेकर के चलते हैं। तो चलिए आज हम शुरू करते हैं। तो हाँ, तो ध्यान देंगे यहाँ पर सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, हम आपको बता रहे हैं, फटाफट आप ध्यान से सुनते जाइए और आंसर को मिलाते जाइए कि आपका इसमें कितना क्वेश्चन सही हुआ है और जो क्वेश्चन सही हुआ है, ठीक है, उसके बारे में आप आइडिया दीजिए जो है ना कमेंट बॉक्स में लेकर के, जो दिक्कत है उसको आप बेझिझक कमेंट बॉक्स में लेकर के पूछ सकते हैं। और यहाँ पर जितने भी जो है ना कंटेंट दिए जाएंगे वो बिल्कुल परफेक्ट और करेक्ट ही दिए जाएंगे। आप हंड्रेड टेन परसेंट इस पर जेन्युइनली बिलीव कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर कोई जो है ना अननोन चीज़ और त्रुटि वाली चीज़ नहीं बताई जाती, यहाँ पर बिल्कुल त्रुटिलेस ही जो है ना हर चीज़ बताई जाती है। यहाँ पर ध्यान रखेंगे आप बिल्कुल क्लियर और परफेक्ट तरीका से यहाँ पर आप बिलीव कर सकते हैं। तो देखिए आपको हम बता दें कि जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है, आरएनए के पायरिमिडिन में पाया जाता है। तो ध्यान रहे आरएनए के जो होते हैं, आरएनए में जो है ना प्यूरिन और पायरिमिडिन दोनों पाए जाते हैं, लेकिन यहाँ पे पूछा जा रहा है पायरिमिडिन। तो ध्यान रहे आरएनए के जो पायरिमिडिन होते हैं उसमें साइटोसिन और यूरासिल पाए जाते हैं, यानी ऑप्शन ए का क्या तो सी। बात समझ में आ रही है। लेकिन अगर यहाँ पर जो है ना ध्यान रखेंगे पहला का ऑप्शन क्या हो गया सी, लेकिन थोड़ा सा हम आपको विशेष जानकारी के आप बता देते हैं कि आरएनए में प्यूरिन भी पाई जाती है। अगर यहाँ पर पूछा जाता क्वेश्चन जो है ना आरएनए के प्यूरिन में क्या पाया जाता है, तो आपको बतानी होगी कि एडेनिन और गुआनिन पाया जाता।
क्या पाया जाता है, तो एडिनिन और गुआनिन पाया जाता है। अगर यहाँ पर प्यूरिन रहता तब, लेकिन यहाँ पर प्यूरिन नहीं बल्कि पायरिमिडिन है, इसलिए आपका जो आंसर सही होता है फर्स्ट का सी होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग ध्यान देते हैं। कहा कि ट्रिपल जो है ना एंटीजन टीका का उपयोग, ठीक है ना, किसके लिए नहीं होता है, तो ध्यान रहे ट्रिपल एंटीजन टीका का उपयोग जो है टाइफाइड के लिए नहीं किया जाता है, यानी सेकंड का ऑप्शन सी है। ध्यान रहे इसमें बहुत सारे जो ना ऑप्शन जो है देख रहे हैं ना में टिक लगाया हुआ है पेन से या पेंसिल से, तो उस पर आपको ध्यान नहीं देनी है। जो हम यहाँ पर जो ना क्या कर रहे हैं तो अंडरलाइन कर रहे हैं, इस पर आपको फोकस करनी है और यही आपका परफेक्ट और करेक्ट आंसर होगा। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। इसमें बहुत सारे गलती भी जो है ना यहाँ पर ऐसे ऐसे पहले से टिक लगाया हुआ है, तो उसको लेकर के आपको घबराने की जरूरत नहीं है और उस पर विशेष ध्यान देने की जरूरत भी नहीं है। तो चलिए जो हम ऐसे ऐसे जो है ना अंडरलाइन कर रहे हैं उस पर आपको फोकस करनी है। चलिए उसके बाद यहाँ पर ध्यान देंगे, जैसे कि अगर बात कर लेते हैं कह रहा है कि निम्न में से कौन ग्रीन हाउस गैस नहीं है, तो ध्यान रहे इसमें जो नाइट्रोजन है वो क्या है, ग्रीन हाउस गैस नहीं है। इसके अलावा जितने भी शेष हैं, ठीक है ना, ये टोटल ग्रीन हाउस गैस माने जाते हैं। इस बात को ध्यान रखेंगे। इसमें बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज कर रहे हैं, ठीक है, तो इस बात को आप ध्यान रखिए कि ये बिल्कुल परफेक्ट आंसर है, इसमें आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आप निश्चिंत होकर के इस पर बिलीव कर कीजिए, क्योंकि एज ए हम खुद बायोलॉजी का एक अनुभवी और बेहतरीन शिक्षक हैं, इसलिए हम आपको एक कंटेंट दे रहे हैं और आपको बिल्कुल 110% वादे भी कर रहे हैं। तो चलिए घबराइए नहीं, आगे मन से सीखते जाइए और समझते जाइए। थोड़ा सा हम आपको विशेष जानकारी के लिए बता दें कि जितने भी आप क्वेश्चन देख रहे हैं इसमें टिक लगाया हुआ है यहाँ पर साइड में, ठीक है ना, क्वेश्चन के जस्ट देख रहे हैं नंबर पर जो है ना बगल में आप जो देख रहे हैं यहाँ से ऐसा साइड जो है ना, ऐसा साइन आपको जो दिख रहा है वो कुछ इंडिकेट कर रहा है। अब वो इंडिकेट क्या कर रहा है उसके बारे में हम आपको थोड़ा सा जानकारियाँ दे देते हैं। जैसे कि हम जो है ना एग्ज़ाम होने से लगभग एक सप्ताह पहले हम अपने बच्चे को जो है ना ऑफलाइन क्लास में जो है टेस्ट लिए थे, जिसमें कि जो है ना बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए थे। उन क्वेश्चनों में से हूबहू क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं जो है ना एनुअल एग्जाम में, ठीक है। तो जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उस क्वेश्चन में इस प्रकार की एरो आपको देखने को मिलेगा, यानी आप कह सकते हैं जो हम टेस्ट लिए थे, ठीक है, उनमें जो क्वेश्चन पूछा गया है उन क्वेश्चनों में इस प्रकार के एरो देखने को आपको मिलेगा। जो है ना हमारे बच्चे जो है काफ़ी इस बात को लेकर के उत्सुक थे और बता रहे थे कि सर जानते हैं, ठीक है, आप जो टेस्ट दिए थे उसमें लगभग जो है ना 40 से 45 क्वेश्चन हूबहू सर पूछा गया, लेकिन हम लोग को उतना नहीं 35 से बनाना था, इसलिए हम लोग 35 परफेक्ट और क्लियर बना करके आए हैं सर। बहुत आज खुश और संतुष्ट है सर, ठीक है। और वो जो है हम फ़ोन कर करके और व्हाट्सएप कर करके बहुत ज़्यादा जो है ना खुशी जाहिर करते हुए नज़र आ रहे थे। तो हमें भी बहुत खुशी हुआ कि चलिए हमारे बच्चे को जो है ना काफ़ी सहूलियत हुई है इस टेस्ट को दे करके। तो चलिए आगे चलते हैं। तो देखिए अब हम अपने टॉपिक पर आ जाते हैं। तो इसके बाद नेक्स्ट जो क्या है क्वेश्चन है, तो ध्यान देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर, ठीक है। इसमें क्वेश्चन है क्या है, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है। तो ध्यान देंगे, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान जो प्रसिद्ध है वो बाघों के लिए है, ठीक है, ध्यान रहे। उसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं, कह रहा है कि निम्न में से, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन आहार श्रृंखला का क्रम सही है। ध्यान रहे, घास, बकरी और शेर, ये क्रम जो है सही है, यानी फाइव का सी और फोर का बी। चलिए नेक्स्ट ध्यान देंगे, कह रहा है कि जो है ना न्यूक्लियोसाइड है। एक देखिए एक बात और बता दें, न्यूक्लियोसाइड और एक एक और होता है न्यूक्लियोटाइड, ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बच्चों को भी हम बताए थे और ये पूछा भी गया है। देखिए सामने यहाँ पर टिक लगाया हुआ भी है। तो ध्यान देंगे, बात आ जाती है कि न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड क्या होती है, लेकिन हम सबसे पहले विचार करेंगे कि न्यूक्लियोसाइड क्या होती है। ध्यान रहे, जब नाइट्रोजनस बेस और शुगर होते हैं तो उन्हें कहा जाता है न्यूक्लियोसाइड, ये डीएनए में आपको देखने को मिलेंगे। दूसरी बात अगर हम बात कर लेते हैं न्यूक्लियोटाइड क्या होते हैं, तो उसमें शुगर भी पाए जाते हैं और नाइट्रोजनस बेस भी पाए जाते हैं और एक प्लस में एक एक्स्ट्रा पाई जाती है जिसे हम लोग बोलते हैं फॉस्फेट। अगर क्या है यहाँ पर, तो यहाँ पर है न्यूक्लियोसाइड। तो न्यूक्लियोसाइड में आपको हम बता दें कि न्यूक्लियोसाइड में जो होते हैं शुगर प्लस नाइट्रोजनस बेस पाए जाते हैं, यानी छठा का ए। लेकिन अगर यहीं पर रहता क्या कि न्यूक्लियोटाइड हैं तो आपको बतानी होगी कि sugar nitrogenous base plus phosphate. चलिए आगे चलते हैं, यानी सिक्स का ए आंसर परफेक्ट और करेक्ट है। चलिए आगे देखते हैं, कह रहा है कि गैमेट निर्माण को कहते हैं, तो गैमेट निर्माण को क्या कहा जाता है, गैमेटोजेनेसिस कहा जाता है। ध्यान रहे, हम थोड़ा सा आपको विशेष जानकारी के लिए बता दें कि गैमेटोजेनेसिस जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं स्पर्मेटोजेनेसिस और दूसरा होते हैं ओजेनेसिस। स्पर्मेटोजेनेसिस में क्या होती है, तो स्पर्म बनते हैं, और ओजेनेसिस में क्या होती है, ओभा बनती है। और इन दोनों ओजेनेसिस और स्पर्मेटोजेनेसिस को मिलाकर के हम लोग गैमेटोजेनेसिस कहते हैं, जिसमें गैमेट का निर्माण होता है। बात सबको समझ में आ गई, यानी सेवन का ए। एक क्वेश्चन कल भी जो है ना बच्चे को ऑफलाइन क्लास में जो नए वाले ट्वेल्थ वाले बच्चे हैं उनको भी जानकारी दी जा रही थी, पढ़ाई जा रही थी और बताई जा रही थी। तो चलिए जो इलेवेंथ क्लास से ट्वेल्थ क्लास में हाल ही में जो बच्चे गए हैं उनको भी बहुत सारे क्वेश्चन इसमें कैप्चर हो रहा होगा, क्योंकि उनको भी इस प्रकार से जानकारियाँ दी गई थी और बताई गई थी। तो चलिए आपको बता दिया गया क्या, तो सेवन का ए। और उसके बाद हम चलते हैं एट की तरफ। तो ध्यान देंगे, एट क्वेश्चन है कह रहा कि रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है, अब पूछा जाता है अक्सर, हमें बच्चों को हम जिक्र किए थे लेकिन टेस्ट में क्वेश्चन नहीं दिया गया था, पहले वीवीआई करवा दिए गए हैं। जितने भी इसमें क्वेश्चन है पहले भी वीवीआई करवाए गए हैं, लेकिन अधिकांश क्वेश्चन जो टेस्ट हम लिए थे उसमें से आ गए हैं। तो बच्चे लगभग हूबहू सब टोटल बहुत अधिकांश तो बच्चे बहुत ज़्यादा खुश थे कि सर सब क्वेश्चन ही आया है, लेकिन जो आप जल्दी में टेस्ट लिए उसमें तो जो है ना इतना ज़्यादा आ गया कि उसी से हम लोगों को काम बन गया, पहले वाला को हम लोग को देखना ही नहीं पड़ा। तो चलिए हमें भी बहुत खुशी हो रहा है इस चीज़ को जान करके कि बच्चे हमारा जो है ना बहुत बेहतर कर पा रहे हैं। तो चलिए आप भी अगर बेहतर करना चाह रहे हैं तो हमारे साथ बने रहिए और जुड़े रहिए।
अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है और जो है ना अच्छा लग रहा हो और काफ़ी इससे आप मोटिवेट हो रहे हैं तो आप इस वीडियो को जो है चारों तरफ अधिक से अधिक फैलाइए, अधिक से अधिक लाइक कीजिए और हमारे अदर जो है ना फेसबुक पेज हो या फिर सोशल मीडिया और भी हो, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम हो, ठीक है, या फिर ट्विटर हो, जो भी हो, वहाँ पर भी हमें आप फॉलो कर सकते हैं। उसका नाम आप जो है ना DK smart biology classes को लिख करके सर्च करके आप फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आगे चलते हैं। एट में क्या है, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है। तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम क्या है, तो एंडोन्यूक्लिएज है, यानी कितना, तो एट का बी। चलिए उसका देखते हैं नेक्स्ट। कह रहा कि राष्ट्रीय उद्यान में सुरक्षा प्रदान की जाती है, तो इसमें ऑप्शन के अनुसार हम चले तो ऑप्शन इसमें क्या होता है, फ्लोरी जो है ना फ्लोरा की, उसके बाद जो है ना फाउना की, यानी इसमें ए और बी दोनों होगा। तो हम ऑप्शन को देखेंगे, यानी ऑप्शन जो हमारा सही होगा वो डी सही होगा, ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि द्वितीयक उत्पादकता किससे संबंधित है। तो ध्यान रहे, द्वितीयक उत्पादकता यानी सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी जो होती है वो सेकेंडरी कंज्यूमर को कहा जाता है। तो हम आपको पढ़ाए थे और बताए थे कि सेकेंडरी कंज्यूमर जो होती है वो हमेशा क्या होती है, तो मांसाहारी होती है। क्या होती है, मांसाहारी होती है, यानी टेन का सी ऑप्शन। कह रहा कि पाश्चुरेशन में गर्म करते हैं तो केवल दूध को ही गर्म की जाती है, पाश्चुरेशन में यही किया जाता है, ठीक है ना। काफ़ी अधिक मात्रा में जो है ना गर्म की जाती है, काफ़ी हाई टेम्परेचर पर क्या की जाती है, दूधों को गर्म कर दी जाती है और उसका उसे ठंडा कर दिया जाता है। जैसे डेयरी मिल्क वाला जो आता है या जो भी मिल्क आप उपयोग करते हैं, ठीक है, तो वो इस प्रकार के प्रोसेस को ही अपनाया जाता है। तो चलिए इसके अलावा आगे चलते हैं, ध्यान देंगे। करके पराग भित्ति होती है तो द्विस्तरीय होता है। जो पराग भित्ति होती है वो कैसे होती है, तो द्विस्तरीय होती है। ये बात आपको ध्यान रखनी है, इसमें दो लेयर आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो ध्यान रखेंगे यहाँ पर आपको बारह का क्या, तो बी आंसर होगा। उसके बाद अगर हम तेरह की बात करें तो कह रहा है कि टी लिम्फोसाइट उत्पन्न होता है, तो ध्यान रहे टी लिम्फोसाइट उत्पन्न जो होता है वो बोन मेरो यानी अस्थि मज्जा से होती है। एक बात और ध्यान रखें, बहुत सारे जना विद्यार्थी इसमें कंफ्यूज हो रहे थे कि सर टी लिम्फोसाइट जो होती है उत्पन्न कहाँ से होती है, अस्थि मज्जा से होती है कि थाइमस ग्रंथि से होती है। तो उन बच्चों के हम बत-, है ना, उन बच्चों को हम बताना चाहेंगे कि देखिए बाबू, बहुत इसमें सिंपल लॉजिक है, आपको घबराने की जरूरत नहीं, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। देखिए अगर आपको रहता ना कि प्रोड्यूस इन जो है ना लिम्फोसाइट, तो ध्यान रखनी है, तो प्रोड्यूस की अगर बात की जो है ना, या बात की जाएगी प्रोड्यूस इन लिम्फोसाइट, तो आपको बतानी होगी बोन मेरो। लेकिन अगर मैच्योर या जो है ना मैच्योर या मैचुरेशन जो है ना ऑफ या इन आपको पूछा जाए कि लिम्फोसाइट मैचुरेशन जो है ना इन लिम्फोसाइट आपको पूछा जाए तो आपको बतानी होगी थाइमस ग्रंथि से, यानी मैचुरेशन जो होती है वो थाइमस ग्रंथि से होती है। और जो क्या होते हैं प्रोड्यूस होता है, जो उत्पन्न होती है, वो अस्थि मज्जा से होती है। यानी तेरह का ऑप्शन आपको जो है ये मारनी है, हमेशा ध्यान रखनी है, बिल्कुल परफेक्ट और करेक्ट है, घबराने की जरूरत नहीं है। आप उसको एनालिसिस भी कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो भी हम कंटेंट देते हैं पूरी तरह से उसको एनालिसिस करने के बाद ही दी जाती है। और इसके अलावा तो हमारे पास काफ़ी लंबे समय का एक्सपीरियंस है, तो उसमें तो आसानी से बिल्कुल क्लियर हो जाती है। तो चलिए आप इस पर बिलीव कर सकते हैं, परफेक्ट, कोई दिक्कत ही नहीं आपको आने वाली है। ठीक है, आपको जहाँ जो है ना अगर लगता है कन्फ्यूजन, वहाँ पर आप बेहिचक अपने से भी एनालिसिस कर सकते हैं, या आप कमेंट बॉक्स में लिख करके हमें दोबारा उस पर जो है ना बात विचार कर करवा सकते हैं और पूछ सकते हैं। तो चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कह रहा कि इको आर वन का स्रोत है, तो इको आर वन का जो स्रोत है वो क्या है, ई कोलाई बैक्टीरिया है। ये भी क्वेश्चन पूछे गए हैं और पहले भी पढ़ाए गए हैं, पहले टेस्ट में दिए गए थे। कह रहा है कि जो है ना किस फल में जो है ना बिचौल खाया जाता है, तो ध्यान रहे ऐसे अक्सर बच्चे जो है ना लीची वगैरह मारते हैं, और लीची भी सही है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसमें से सभी होगा क्योंकि टोटल के विचुअल खाए जाते हैं। कह रहा है कि जो है ना सी ओ टू प्रदूषक, सी ओ टू प्रदूषण का सूचक है, तो लाइकेन। ठीक है, ये भी क्वेश्चन देखिए उस टेस्ट में दिया गया था। कह रहा है शहद का निर्माण कौन करती है, तो ध्यान रहे कार्यकर्ता मधुमक्खी जो होती है वो शहद को निर्माण करती है। चलिए इसके अलावा अगर हम आपको बताना चाहेंगे तो ध्यान दीजिए यहाँ पर कह रहा है, यहाँ पर क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन अठारह, कह रहा है निम्नलिखित में जो है ना यहाँ पर अठारह क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से जरा निम्नलिखित में यहाँ पर अठारह क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह नंबर, हाँ यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह नंबर, ध्यान देंगे यहाँ पर कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सी बीमारी मुर्गियों में होती है, तो ध्यान है मुर्गियों में हैजा भी होती है और जो है ना अस्मट भी होता है, यानी ऑप्शन जो होगा इसमें सी होगा। नेक्स्ट कह रहा है कि इडली एवं डोसा का आटा किस सूक्ष्मजीव के प्रयोग से जो है बनाया जाता है, तो ईस्ट के प्रयोग से बनाया जाता है। इसमें क्या होती है कि इडली और डोसे जो होते हैं काफ़ी सॉफ्ट और मुलायम हो जाते हैं और काफ़ी फूले हुए नज़र आते हैं, इसलिए ईस्ट का उपयोग किया जाता है। ईस्ट का काम यही है, किसी भी भोज्य पदार्थों या खाद्य पदार्थों को फुलाना। ठीक है, स्पंज वगैरह जो बनाई जाती है इसके उपयोग के द्वारा ही बनाई जाती है, या फिर केक हो गया या डबल रोटी हो गई, इसके उपयोग से ही बनाई जाती है, यानी उन्नीस का डी ऑप्शन। कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन है एगारोज किससे प्राप्त होता है, तो ध्यान रहे एगारोज जो होता है वो समुद्री घासों से प्राप्त होती है, और एगारोज का उपयोग जो होता है सूक्ष्मजीवों को कल्चर करने के लिए भी किया जाता है। उपयोग हम आपको एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए बता दिए कि एगारोज, ठीक है, का जो उपयोग होता है वो सूक्ष्मजीवों को कल्चर करने के लिए किया जाता है और बहुत सारे जो है ना कल्चर मीडिया में उपयोग में लाया जाता है, लेकिन इसकी जो प्राप्ति होती है वो कहाँ से होती है, समुद्री घासों से होती है, यानी बीस का बी ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट इक्कीस कह रहा है कि ओपेरन मॉडल किसने जो है ना प्रस्तावित किया था, तो ध्यान देंगे जैकब एंड जो है मोनोद, ठीक है मोनाद, तो ये दो वैज्ञानिक थे जिन्होंने क्या किया था, ओपेरन मॉडल को प्रस्तावित किया था।
नेक्स्ट ध्यान दें, क्वेश्चन है बाईस नंबर का कि निम्न में से कौन विषाणु से होने वाली बीमारी नहीं है। ध्यान रहे जितने भी आप यहाँ पर देख रहे हैं टोटल बीमारियाँ जो है बी देख रहे हैं ना, ए बी और डी जो दिख रहा है, ये बीमारियाँ जो है क्या है, विषाणु से फैलने वाली है। लेकिन इसमें अगर हम बात कर ले जो डिप्थीरिया है ये विषाणुओं से नहीं फैलती है, यानी बाईस का ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान देंगे, कह रहा है कि निम्न में से कौन पशुपालन में सम्मिलित नहीं है। ध्यान रहे पालन, तो हम पालन पशुपालन जब पढ़ा रहे थे तो उसमें हम जिक्र किए थे कि मधुमक्खी पालन जो है ना पशुपालन के अंतर्गत आती है, कुक्कुट पालन पशुपालन के अंतर्गत आती है, मत्स्य पालन को भी पशुपालन के अंतर्गत रखा गया है, लेकिन कार्बनिक खेती को पशुपालन के अंतर्गत नहीं रखा गया है। इसलिए तेईस का जो ऑप्शन होगा वो क्या होगा, डी होगा, या करेक्ट जो आंसर होगा वो डी होगा, यानी कार्बनिक खेती। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसका संबंध जो है माइक्रोबायोलॉजी से नहीं है। ध्यान रहे जितने भी आप यहाँ पर देख रहे हैं ए बी और जो डी, इन तीनों वैज्ञानिकों का संबंध जो है वो माइक्रोबायोलॉजी से है। यानी अगर हम इसका परफेक्ट और करेक्ट आंसर की बात करें तो 24 का जो है वो सी ऑप्शन है, यानी जो है ना स्टेफन हेल्स ये वैज्ञानिक हैं जो माइक्रोबायोलॉजी से संबंधित नहीं है, यानी 24 का आंसर आपको करेक्ट सी मिलता है। चलिए नेक्स्ट ध्यान देंगे, कह रहा है क्वेश्चन 25, कह रहा है कि एंटीकोडोन्स किस में पाया जाता है। तो ध्यान रहे एंटीकोडोन जो होती है वो टी आर एन ए में देखने को मिलती है। ठीक है, अब आगे चलते हैं, बहुत सारे ऐसे कोडोन होते हैं जिसके बारे में हम ऑफलाइन क्लास में जिक्र किए थे और ऑनलाइन भी पढ़ाएंगे तो जिक्र करेंगे। आगे चलिए तो देखिए इसके अलावा अगर हम बात करें तो ध्यान रखने मेंडल ने प्रस्तावित किया था, तो मेंडल ने क्या किया था, तो अनुवांशिकता के नियमों को प्रस्तावित किया था। उसके अलावा अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो कह रहा है कि पृथक के जो है सिद्धांत को और क्या कहते हैं। तो ध्यान रहे पृथक के सिद्धांत को जो है जो है ना ये कहा जाता है क्या, तो युग्मकों की जो है शुद्धता का नियम, यानी 27 का सी। आगे चलते हैं, या उसे law of purity of gametes भी इंग्लिश में कह सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या, तो अट्ठाईस, अट्ठाईस का रहा कि नई प्रजातियों की जो है निर्माण का जो है महत्वपूर्ण कारक है म्यूटेशन। ध्यान रहे म्यूटेशन में जो है क्या होती है, अचानक नए नए जीवों की उत्पत्ति हो जाती है जो हम लोग सोच भी नहीं पाते हैं, उसका भी जो है ना इसमें क्या हो जाता है, इस क्रिया के माध्यम से उत्पत्ति हो जाता है। तो ये बात आप ध्यान रखने कि नए जीवों की जो उत्पत्ति होगी या प्रजातियों की जो उत्पत्ति होगी वो उत्परिवर्तन की वजह से होगा, यानी 28 का बी। ध्यान रहे। कह रहा है कि ऋतुस्राव चक्र किसमें होता है, तो ऋतुस्राव चक्र जो होती है वो प्राइमेट जीवों में हम बताए थे, और नॉन प्राइमेट जीवों में हम बताए थे क्या होती है, मंद चक्र होती है, मध्य चक्र। लेकिन यहाँ पर मध्य चक्र नहीं पूछी जा रही है, यहाँ पर ऋतुस्राव पूछी जा रही है, तो यहाँ पर प्राइमेट जीवों में होगा। तो यहाँ पर जितने भी आप देख रहे हैं मनुष्य, बंदर और चिंपैंजी एक प्रकार के प्राइमेट जीव हैं, यानी इसका जो करेक्ट आंसर जो होगा वो क्या होगा, तो डी होगा, इनमें से सभी, यानी उनतीस का डी।
तीस की अगर हम बात करें तो ये जो है हाल ही में आपको पढ़ाया गया था, ठीक है, और टेस्ट में भी दिया गया है। जो ट्वेल्थ वाले नए वाले विद्यार्थी हैं उनको भी ये जिक्र किया गया था, पढ़ाया ही गया है, बिल्कुल आप ध्यान रखिए। कह रहा है कि क्या होती है, तो द्विखंडन किस में पाया जाता है, तो द्विखंडन जो होते हैं अमीबा और पैरामीशियम, यानी एक कोशिकीय जो भी जीव होते हैं उनमें द्विखंडन या द्विविभाजन की प्रक्रिया होती है, जिसे हम लोग इंग्लिश में बाइनरी फिजन के बारे में भी जिक्र किए थे, ठीक है। तो आपको यहाँ पर आंसर परफेक्ट और करेक्ट लगानी है ऑप्शन सी, यानी अमीबा और पैरामीशियम दोनों में होती है, क्योंकि दोनों एक कोशिकीय जीव हैं। आगे चलते हैं, ध्यान रखने वाली बात आ जाती है। कह रहा है कि डीएनए जो है ना, डीएनए अणुओं में साइटोसिन जो है ना क्या 18% है, तो एडेनिन का एडेनिन क्या होगा, तो ध्यान देंगे। एक बात और हम आपको जानकारी दे दें कि ये साइटोसिन पूछ रहा है तो साइटोसिन का 18%, तो साइटोसिन हमेशा गुआनिन के साथ जुड़ती है, तो 18% ए, तो 18% गुआनिन हो जाएगा, तो 18 दूना 36, और आपको 100% में से 36 को घटा देनी है, तो 36 को घटाएंगे तो आपको मिलेगा 64, तो 64 जो है ना परसेंट मिलेगा, और 64% में आपको एडेनिन भी हो जाएगी और डीएनए है तो थायमिन भी हो जाएगी, ठीक है। तो चौंसठ परसेंट में आपको एडेनिन और थायमिन जब हो गई तो आपको ध्यान क्या रखना है कि यहाँ पर पूछा जा रहा है एडेनिन, तो जब एडेनिन और थायमिन चौंसठ परसेंट, तो इसमें दो जो है ना नाइट्रोजनस बेस आए तो हम उसमें दो से भाग दे देंगे, कितना में, चौंसठ से, ठीक है। तो चौंसठ में हम लोग जो है ना, चौंसठ में हम सॉरी चौंसठ में हम क्या करेंगे, दो से भाग दे देंगे, तो हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, तो बत्तीस प्राप्त हो जाएगा, यानी एडेनिन की जो प्रतिशत होगी वो बत्तीस होगी। बात समझ आ रही है? ये भी क्वेश्चन पूछा गया, टेस्ट में दिया गया था। आगे देखिए, यानी आपको ध्यान रखनी है कि जो इकतीस है उसका जो है ना करेक्ट सही करेक्ट आंसर जो होगा वो डी होगा। आगे चलते हैं, ध्यान दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कह रहा है कि विडाल परीक्षण किसकी जो है ना पुष्टि के लिए किया जाता है, तो टाइफाइड के लिए किया जाता है। थोड़ा सा हम फास्ट चलते हैं क्योंकि वक्त ज़्यादा लग रही है, तो चलिए ध्यान दीजिए। कह रहे कि एचआईवी निम्न में से जो है ना किस कोशिका पर आक्रमण करती है, तो टी जो है ना हेल्पर लिम्फोसाइट जो कोशिकाएं होती है उस पर, ठीक है, यानी तैंतीस का डी। कह रहा कि ऐसे पदार्थ जिनके प्रति जो है ना प्रतिरक्षा अनुक्रिया होती है तो एंटीजन के प्रति होती है। एंटीजन के विरुद्ध क्या होती है, तो एंटीबॉडी जो है ना कुछ मटेरियलों को रिलीज करती है ताकि एंटीजनों को कैप्चर कर सके, मैनेज कर सके, उसे रोक सके, ठीक है। और चलते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा कि एलर्जी के कारण निकलने वाले रसायन क्या है, तो हिस्टामिन है, यानी पैंतीस का ए। उसके अलावा अगर हम बात करें तो कह रहा है कि बायोगैस में होता है, ठीक है, तो बायोगैस में आपको हम बता दें कि मीथेन होता है। क्या होता है, मीथेन होता है, यानी छत्तीस का ऑप्शन सी, ठीक है। आप इस पर ध्यान देते जाएंगे, कहीं कहीं हम ऑप्शन और नंबर जो है ना ऐसे नहीं बोल पा रहे हैं, लेकिन चलिए आप यहाँ से देखते जाएंगे। अगर आप वीडियो बहुत ध्यान से देख रहे हैं तो, तो घबराइएगा नहीं, कोई दिक्कत नहीं है उसको लेकर के, वो कोई बहुत बड़ी फैक्टर नहीं है। तो चलिए सैंतीस का ऑप्शन जो है वो क्या है, तो ध्यान देंगे सी है। कह रहा है क्रॉसिंग ओवर किस अवस्था में होती है, तो पैक्टिन अवस्था में होती है। ये हम बताते हैं सेल डिवीजन के किस अवस्था में आती है, जिनको पता होगा कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइएगा, क्योंकि हाल ही में इलेवेंथ वाले विद्यार्थियों को भी पढ़ाया गया था और ट्वेल्थ वाले विद्यार्थियों को पहले पढ़ाया गया था। तो चलिए आगे चलते हैं। कह रहा है कि पीसीआर से किसकी जांच होती है, तो पीसीआर से जो है कैंसर की जांच होती है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि प्रत्येक जीवित जो है ना पादपों, प्रत्येक जीवित पादप कोशिकाओं से जो है ना पूर्व पौधा बन जाता है, इस जो है ना गुण को क्या कहते हैं, तो क्लोनिंग कहा जाता है। अड़तीस का ए जो है ना सॉरी उनचालीस का ए। कह रहा कि आवृत बीजी पौधों में भ्रूणपोष में जो है गुणसूत्रों की सूत्र गुणता क्या होती है, तो थ्री एन होती है। यानी आपको सिंपल भाषा में याद रखना है कि भ्रूणपोष किस प्रकार होते हैं, द्विगुणित होते हैं, ठीक है, त्रिगुणित होते हैं या अगुणित होते हैं। तो आपको बताया गया कि जो भ्रूणपोष जो होते हैं वो त्रिगुणित होते हैं, यानी थ्री एन होते हैं। कोई दिक्कत है यहाँ तक? चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि जब संतति की उत्पत्ति एकल जो है एकल जनन द्वारा होती है तब यह क्या कहा जाता है, तो ये अलैंगिक जनन कहा जाता है, यानी इकतालीस के बी ऑप्शन। कह रहा है कि मानव, कह रहा मानव युग्मकों में गुणसूत्रों की जो है कितनी संख्या होती है। देखिए युग्मक बोल रहा है, ह्यूमन, देखेंगे यहाँ पर ध्यान देंगे ह्यूमन गैमेट, तो हमेशा ह्यूमन गैमेट में जो होते हैं, ठीक है, गैमेट हमेशा क्या होती है, हेप्लॉइड, यानी आधा होती है। तो ह्यूमन में कितने गुणसूत्र होते हैं, छियालीस, तो गैमेट है तो हाफ, यानी कितना, तेईस। बात समझ आ रही है, यानी बयालीस का ऑप्शन बी। इस बात को ध्यान रखेंगे। अगर केवल ह्यूमन पूछा जाता तो आपको छियालीस लगानी थी, लेकिन यहाँ पर गैमेट के बारे में जिक्र की जा रही है, इसलिए उसका आधा होगा। आगे चलते हैं, ध्यान रहे, करे एकिडना होती है तो एक प्रकार का योजक कड़ी है जो क्या करती है, तो दो जीवों के अंगों को आपस में जोड़ने का कार्य करती है। चलिए, कह रहा है कि डोडो क्या है, तो ध्यान देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है डोडो, डोडो क्या है, तो ध्यान देंगे एक प्रकार का विलुप्त प्रजाति है। नेक्स्ट की अगर हम बात करते हैं पैंतालीस क्वेश्चन, थोड़ा फटाफट चलते हैं क्योंकि बहुत क्वेश्चन है, तो ध्यान दीजिए। कह रहा है कि निम्न में से कौन द्विगुणित संरचना है, तो ध्यान देंगे इसमें जो द्विगुणित संरचना है वो क्या है, युग्मनज है, जिसे हम लोग जायगोट कहते हैं। ध्यान रहे क्या अंडाणु जो है यानी ओभिम जो है, देख रहे हैं ना, ओभम जो है वो क्या है, एन है, और भ्रूणपोष अभी भी बताया गया आपको पीछे कि ये थ्री एन है, तो ये लास्ट में बचा कौन, ए, तो ये बिल्कुल टू एन है। और ऐसा नहीं कि बचा इसलिए जो है टू एन है, बल्कि ये होता भी है। कोई दिक्कत? आगे चलते हैं। ये ऑप्शन तो होगा नहीं क्योंकि इसमें एन ए है, इसमें थ्री एन ए है और इसमें क्या है, टू एन है, तो टू एन है तो ये बिल्कुल इनमें सभी तो हो नहीं सकता, इसलिए ये ऑप्शन यानी कि जो है ना यहाँ पर ए वाला ऑप्शन कौन, तो पैंतालीस का सी।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है छियालीस का रहा है कि निम्न में से कौन सा जो है ना, निम्न में से कौन पौधा जो है जलोभिद है, तो ध्यान देंगे सिंघाड़ा, ऑप्शन ए, यानी छियालीस का ऑप्शन ए। अगर हम सैंतालीस की बात कर लेते हैं तो कह रहा है कि सैंतालीस में जो है ध्यान से सुनेंगे, कह रहा है कि ऑस्ट्रेलिया कोशिका पाई जाती है तो वृक्ष में पाई जाती है, यानी सैंतालीस का ऑप्शन ए। अड़तालीस कह रहा है कि मनुष्य यानी पुरुष, देखिए मनुष्य में मेल और फीमेल दोनों होते हैं, इसलिए यहाँ पर जो है ना आपको क्लियर कर रहा है कि मनुष्य में फीमेल नहीं बल्कि मेल होनी चाहिए। तो देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, मेल। तो मनुष्य के जो मेल होते हैं उनमें गुणसूत्रों की संख्या जो होती है वो किस प्रकार होती है, तो ध्यान रहे यहाँ पर ऑटोसोम और जो है ना क्या किया गया है, तो पूरी तरह से सेक्स क्रोमोसोम के बारे में जिक्र किया गया है। और ये हाल ही में हम आपको पढ़ा है, अगर ट्वेल्थ क्लास के आप न्यू विद्यार्थी हैं तो आपको पता भी होगा और रोड वाले को तो पता ही पता है क्योंकि उनको कई बार ये चीज़ बताई गई है। तो देखिए इसमें क्या होगा, तो ऑटोसोम और जो है ना सेक्स डिटर्मिनेशन क्रोमोसोम की संख्या को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर जो है ना नोट्स किया गया है। तो आपको हम बता दें कि मनुष्य जो होते हैं यानी पुरुष जो होते हैं उनमें छियालीस गुणसूत्र होती है, स्त्रियों में भी छियालीस गुणसूत्र होती है, लेकिन यहाँ पर पुरुष की पूछी जा रही है इसलिए हम पुरुष पर विचार करेंगे। तो पुरुषों में जो होती है वो क्या होती है, चौवालीस प्लस एक्स और वाई क्रोमोसोम होती है। तो अब हम देखेंगे कि चौवालीस प्लस एक्स वाई क्रोमोसोम कहाँ है, तो ध्यान देंगे अड़तालीस का बी ऑप्शन में ये आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है, यानी क्या होगा, तो अड़तालीस का बी ऑप्शन सही होगा। चलिए कह रहा गेंडा जना अभ्यारण्य किस राज्य में अवस्थित है, तो ध्यान रहे असम में अवस्थित है। कहाँ अवस्थित है, तो असम में अवस्थित है। कोई दिक्कत? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑपेरन मॉडल क्या प्रदर्शित करता है, तो ध्यान रहे ऑपेरन मॉडल जो है जिन क्या करता है, रेगुलेशन को प्रदर्शित करता है, ध्यान रखेंगे, यानी पचास का सी ऑप्शन ध्यान रखेंगे। इक्यावन क्वेश्चन नेक्स्ट क्या है, तो ध्यान देंगे, कह रहा है कि निम्न में से जहाँ किसका पुष्पासन खाया जाता है, तो आंसर है ठीक है ना बी, यानी सेब का पुष्पासन खाया जाता है। इसके अलावा कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान दीजिए, डीएनए, ध्यान रहे डीएनए निम्न में से किसका अनुवांशिक पदार्थ है, तो बैक्टीरियोफेज का, ध्यान रहे बैक्टीरियोफेज का क्या है, अनुवांशिक पदार्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है तिरपन नंबर, कह रहा है कि जो है ना पारिस्थितिक तंत्र में आहार श्रृंखला में ऊर्जा का प्रवाह होता है। ये भी कई बार क्वेश्चन दिए गए हैं और जहाँ हाल ही में हम जब टॉपिक पढ़ा तो इस पर भी हम विचार किए थे और पूछे थे कि ये क्वेश्चन आ सकता है। देखिए बिल्कुल परफेक्ट वही क्वेश्चन सेम आया है। तो हम बताते कि जो है ऊर्जा का प्रवाह एक दिशीय होती है, ठीक है, और हम इसका डायग्राम भी देख करके बच्चों को हम बताए थे और आपको भी, आप नए हैं तो आपको भी सीखने को मिलेगा। चलिए ध्यान से इसको सुनते रहिए और सीखते रहिए और आगे देखते रहिए। हमारे सब जना चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और अधिक से अधिक वीडियो को लाइक मारिए, क्योंकि बहुत मेहनत बन जना लगती है इस वीडियो को शूट करने और बनाने में और जना कंटेंट को तैयार करने में। तो इसलिए अधिक से अधिक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि इससे सभी लोग ग्रहण भी नॉलेज कर पाएँ। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है चौवन, निम्न में से कौन जो है ना एक जैविक खाद नहीं है? तो क्लॉस्ट्रीडियम जो है वो जैविक खाद नहीं माना जाता है, यानी चौवन का ऑप्शन डी। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि क्षय रोग का संक्रमण मुख्य रूप से जो ना क्षय रोग का संक्रमण मुख्यतः किसके द्वारा फैलता है? तो ध्यान रहे, ऐसे तो अगर हम बात करें तो जल उपयोग करेंगे तो भी वैसे हो सकता है, ऐसे संपर्क में भी हो सकता है, ऐसे कीट से तो नहीं हो सकती है, लेकिन चलिए ध्यान रखेंगे इसका जो करेक्ट और परफेक्ट आंसर है वो क्या है, हवा। ठीक है, तो हमें क्या होनी चाहिए, तो क्षय रोग से जो व्यक्ति संक्रमित होते हैं तो उनसे हमें दूरी बना करके रखनी चाहिए, सोशल डिस्टेंसिंग यहाँ पर हमें फॉलो करनी चाहिए, जैसे कि आप कोरोना में लगातार लंबे समय से करते आ रहे थे। ठीक है, आगे चलते हैं, तो देखिए बात आ जाती है छप्पन। तो छप्पन में आपको हम बता दें कह रहा है कि जो है ना जैव रिएक्टर अनुकूलन परिस्थिति में जो है क्या निर्माण करता है, तो ध्यान रहे उत्पादक बनाया जाता है। ठीक है, ऐसे इसमें तो अगर देखा जाए तो इसे बहुत सारे जो है जीवों को भी विकास कराई जाती है, लेकिन उन सभी को आप कॉमन एक बात बताएं तो उनको उत्पादक कहा जाता है। तो आप, आप इसमें आप जो है छप्पन का आंसर ए मारेंगे। ठीक है, परफेक्ट और करेक्ट रहेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलिए कह रहा कि निम्न में से जो है ना, निम्न में से कौन नर युग्मक से संयोग कर भ्रूणपोष बनाता है? ये जो है ना डबल फर्टिलाइजेशन से क्वेश्चन पूछा गया, ध्यान रखेंगे। इसका जो परफेक्ट और करेक्ट आंसर है वो डी है, यानी संतावन का डी। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान दीजिए, ये भी जो है ना विचार की गई थी, बच्चों को सिखाया गया था और बताया गया था, लेकिन एक क्वेश्चन जो टेस्ट हाल ही में लिए तो उसमें नहीं पूछा गया, इसलिए यहाँ पर हम नहीं लगाए हैं। लेकिन ये पहले उन लोगों को जब पर्सनली चैप्टर का जो टेस्ट हो रहा था तो उसमें हम जिक्र किए थे और वो क्वेश्चन भी ये सेम दिया गया है, तो उसमें से पूछा गया। मतलब बहुत जो हम टेस्ट दिए हैं बिल्कुल परफेक्ट वही आया है, बहुत इससे हम खुश और संतुष्ट हैं और हमारे बच्चे भी बहुत खुश और संतुष्ट हैं। तो चलिए आप भी इस चीज़ को देख करके खुश और संतुष्ट रहिए और अपने मिलाकर को संतुष्ट हो जाइए। और अगर कोई प्रॉब्लम भी होता है, अगर संतुष्ट आप नहीं हैं, असंतुष्ट महसूस कर रहे हैं, तो आप हमें अपना असंतुष्टता जो है शेयर करेंगे ताकि हम आपको कुछ हेल्प कर सकें। तो चलिए अगला कह रहा है नेक्स्ट, जो है ना एक जीन जोड़ा दूसरे जीन जोड़ा के जो है प्रभाव को दबा देता है, इस घटना को क्या कहते हैं? ठीक है, तो ध्यान देंगे एपीस्टेसिस के नाम से हम लोग जानते हैं। यानी आपको हम बता दें कि अंठावन का क्या ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान देंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कह रहा है कि ट्रांसफर आरएनए में पाए जाने वाले जो तीन क्षारकों का जो है ना क्रम जो संदेशवाहक आरएनए कोडोन बंधता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे एंटीकोडोन कहते हैं। क्या कहते हैं? एंटीकोडोन कहा जाता है। कोई दिक्कत? नेक्स्ट क्वेश्चन है, वुचरेरिया वैनोक्रोप्टाई जो है जो आदमियों में फैलेरिया रोग पैदा करता है वो किस प्रकार का समूह है? तो ध्यान देंगे हेल्मिन्थीज समूह माना जाता है, यानी एक प्रकार का जो है ना वर्म है। क्या माना जाता है? वर्म माना जाता है। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। ठीक है, इसमें भी बहुत सारे बच्चे जो है ना कंफ्यूज हैं, तो घबराइए नहीं, जो है ना साठ का ऑप्शन डी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि अधिक अल्कोहल लेने से जो है शरीर का कौन सा अंग सबसे ज़्यादा प्रभावित होती है? तो ये सिंपल सी लॉजिक है, क्या? तो लीवर। आप सुने भी होंगे कि ज़्यादा अल्कोहल उपयोग करेंगे लीवर खराब हो जाएगा, या आप सुना सा जो है आपको ये वर्ड लग रहा होगा, तो इसलिए इकसठ का बी ऑप्शन। अब ऐसा नहीं कि सुना हुआ इसलिए जो है सही है, बल्कि सही यही होता है। आगे चलिए ध्यान दीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कह रहा है कि मेंडल के नियमों का एक अपवाद है, ठीक है, ध्यान देंगे। संलग्नता क्या है, एक प्रकार का जो है मेंडल साहब के नियमों का अपवाद है, और इसके अलावा भी बहुत सारे अपवाद होते हैं जो हम आपको जब पढ़ा रहे थे तो बताए थे। लेकिन चलिए यहाँ पर आपको जो है ना बासठ का आंसर परफेक्ट आपको सी मिला, ध्यान रखेंगे। तिरसठ की अगर बारे में बात करें तो कह रहा है कि निम्न में से कौन यौन संचारित रोग है, तो ध्यान देंगे सिफिलिस जो है यौन संचारित रोग है, और इसके अलावा सब जो भी है कम्युनिकेबल डिजीज है, ठीक है, यौन संचारित नहीं बल्कि केवल संचारित रोग है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। लेकिन यहाँ पर यौन संचारित पूछी जा रही है इसलिए तिरसठ का डी ऑप्शन। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है चौंसठ, करक निम्न में से कौन कीटभक्षी पौधे हैं, तो ध्यान रखें। तो इसमें कीटभक्षी पौधे की अगर हम बात कर ले तो यहाँ पर ध्यान देंगे क्या होता है, तो ड्रासेरा और नेपेंथिस जो है ये दोनों क्या है, तो कीटभक्षी पौधे माने जाते हैं। यानी इसके अकॉर्डिंग अगर इस क्वेश्चन के ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप चलें तो इसमें जो ऑप्शन होगा वो बिल्कुल सी आपको होगा, परफेक्ट और करेक्ट। तो ध्यान देंगे चौंसठ का सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो ध्यान रखने वाली बात आ जाती है, कह रहा है कि निम्न में से जो है कौन उभयलिंगी प्राणी है, तो ध्यान रहे इसमें से उभयलिंगी अगर प्राणी की बात करें तो इसमें केवल केचुआ ही है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। केचुआ के बारे में जिक्र आपको किया गया था कि ये बाइसेक्सुअल ऑर्गेनिज्म होता है। क्लोरेला जो है ध्यान देंगे। नेक्स्ट छियासठ क्वेश्चन है, कह रहा है क्लोरेला जो है निम्न में से क्या है, तो ध्यान देंगे जो क्लोरेला है वो क्या है, तो सी जो है ना एस सी पी है, यानी सिंगल सेल प्रोटीन, जिसे हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं, एकल कोशिका प्रोटीन के नाम से जानते हैं। यानी क्लोरेला जो है वो एकल कोशिका प्रोटीन माना जाता है, यानी सिंगल सेल प्रोटीन इसे हम लोग कहते हैं। इससे अधिक से अधिक मात्रा में प्रोटीन को प्राप्त की जाती है कम समय और कम खर्च और कम मेहनत में भी, कोई दिक्कत, यानी छियासठ का ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट ध्यान देंगे सड़सठ का जो क्वेश्चन है, कह रहा है क्राइजीन बाल कृमि, ठीक है, बाल कृमि किस फसल को बचाता है, तो ध्यान देंगे यहाँ पर इसका जो आंसर सही होगा परफेक्ट और करेक्ट वो होगा ए, कपास को बचाता है। क्राइजिन के बारे में हम जिक्र किए थे, क्राइजिन जो होता है एक प्रकार का विषैले जो है ना प्रोटीन को स्रावित करता है, जिससे क्या होता है कीट पतंग नष्ट हो जाते हैं, और इसका प्रयोग जो है ना किस पर, कपास पर की जाती है, ताकि कपास जो है ना कीटों से बचा रहे। यानी कितना, सड़सठ का ऑप्शन ए हो गया, कोई दिक्कत। नेक्स्ट चलिए, कह रहा कि निम्न में से डीएनए के प्यूरिन में पाई जाती है। देखिए एक क्वेश्चन आ ही गया, वहाँ आरएनए था, यहाँ पर डीएनए है, तो ये भी क्वेश्चन पहले पढ़ाया गया और बताया गया है। कह रहा कि निम्न में से जो है ना डीएनए में कौन से जो है ना प्यूरिन बेस है, तो ध्यान देंगे हम डीएनए के प्यूरिन को याद करने के लिए एक बच्चे को हम जो है ना ट्रिक दिए थे एजीटीसी, यानी अगर प्यूरिन है तो एजी यानी एडिनिन और गुआनिन, और अगर क्या है तो पायरिमिडिन है तो टीसी, डीएनए है तब तो थायमिन और क्या साइटोसिन। तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि जो यहाँ पर जो अड़सठ है उसका जो ऑप्शन होगा वो क्या होगा, सी होगा। बात समझ में आ रही है, एडिनिन और गुआनिन पाए जाएंगे किसमें, तो डीएनए के प्यूरिन में। नेक्स्ट है उनहत्तर का जो है ना कैंसर किस कारण से होता है, तो ध्यान देंगे कैंसर जो होता है पूर्ण रूप से अगर हम बात कर लें तो ओंकोजीन के कारण होती है। बात समझ में आ रही है। चलिए तो यहाँ पर ध्यान देंगे उनहत्तर का परफेक्ट जो है ना आप बी ऑप्शन मारेंगे। चलिए सत्तर का रहा कि जो है सूक्ष्म प्रजनन में जो है ना क्या संभव है, तो ध्यान देंगे सूक्ष्म प्रजनन ज़्यादातर कैलिक्स और जो है ना कोरोला या जो भी एक्सप्लांट होते हैं उसको लेकर के किया जाता है। और जब उस एक्सप्लांट को लेकर के एक्सपेरिमेंट किया जाता है तो जब भी आपको होगा तो लैंगिक नहीं बल्कि वो अलैंगिक जनन होता है, यानी सत्तर का ऑप्शन ए हो गया। कोई दिक्कत? तो यहाँ तक आपको जितने भी क्वेश्चन थे इस पर विचार किए गए, ठीक है, बात सबको समझ में आ रही है। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जितने भी थे आपको उसका आंसर की दिया गया, तो आप इससे आंसर की आप मिलाइए और जो है पूरी तरह से देखिए कि आपका जो है ना कितना सही और कितना गलत है, और जितना सही है वो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए ताकि हमें भी आइडिया लगे कि हमारे बच्चे तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिए है लेकिन आप कितना दिए हमें आइडिया लगेगा। और आपको हो सकता है जहाँ तक सपोर्ट करने की बात आती है तो हम आपको सपोर्ट करेंगे और आपको कुछ ना कुछ सहूलियत और फ़ायदा पहुंचाएंगे ही। तो चलिए हमारे साथ बने रहिए और साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल को जो है सब्सक्राइब कीजिए और इसके अलावा हमें अदर सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं। जितने भी सोशल मीडिया नेटवर्क हैं उस पर भी हमें आप फॉलो कर सकते हैं। बहुत सारे वहाँ पर आपको जो है ना फॉलोअर्स मिल जाएंगे, उसमें आप भी शामिल हो सकते हैं। अगर आप इच्छुक हैं तो बेझिझक आइए, आपका स्वागत है। और इसी के साथ हम लेते हैं आपसे इजाज़त और नेक्स्ट वीडियो में कभी मिलते हैं और बात करते हैं फिर पुनः। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही, फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।